तीवी शो अनुपमा में 15 साल का लीप आने वाला है और इसके साथ ही कई एक्टर्स का पत्ता शो से कट गया है कई चेहरे राजन शाही के डेली सोप से बाहर हो गये है मनीश नागदेव को नए तोश्यो के रोल में सिलेक्ट किया गया है जो लीप के बाद गौरो शर्मा की जगा लेंगे गौरो शर्मा ने ये शो खुद की मर्जी से छोड़ा है और इस पर उन्होंने कहा मुझे लगता है कि अब आगे बढ़ने का समय आ गया है मुझे नहीं लगता है कि मैं 21 साल की लड़की के पिता की भूमिका निभा सकता हूँ और मैं अपनी वास्तविक उम्र से अधिक उम्र के रोल नहीं कर सकता गवरो सर्मा ने आगे कहा मुझे याद है कि एक रोल करने के बाद मैं निगेटिव रोल में टाइप कास्ट हो जाता हूँ और अगर मैं एक पिता की भूमिका निभाता हूँ तो मैं उस उम्र में फंस सकता हूँ मैंने अपने चिंताओं को टीम के सामने शेर किया और मैं आभारी हूँ कि उन्होंने मेरी परिशानी को समझा और मेरे डिसिजन को माल लिया एक्टर ने इटाइम से कहा प्रोड़क्शन हाउस के साथ काम करने का मेरा अनुबह बहुत अच्छा रहा है और मैं उनके साथ काम करने को मिस करूँगा ये रिष्ट्या का कहलाता है और अनुपमा ने मुझे बहुत कुछ दिया है और मुझे उमीद है कि मैं जल्दी प्रोड़क्शन टीम के साथ काम करूँगा गौरो क्यों उत्थेच दिल छोड़ आये और रूप जैसे सोस का हिस्सा रहे है उन्होंने इस साल अप्रेल में अनुपमा में आसिश महरोतरा की जगली थी दूसरी और मनिश को बनू में तेरी दुलहन में चीनू के रोल में सबसे ज़्यादा याद किया जाता है और हुआ संतान सपना बाबूल का विदाई हम लड़कियां रहना है तेरी पलकों के च्छाओं में पवित्र रिष्टा जैसे सोच से जुड़ चुके है इस अबडेट पर आपका क्या कहना है कॉमेंट कर हम जरूर बताएं बॉलिबड और एंटर्टेन्मेंट की खाबरों के लिए देखते रहे ये एबी भी एंटर्टेन्मेंट